नमस्कार प्रियदर्शकों मैं आचारी आसित सेमवाल आपकी चैनल एस्ट्रो कालगर्णा में आपका स्वागत करता हूँ जिस विशाय में पर हम पूर्व में भी चर्चा कर रहे थे उसी विशाय को आज आगे का फल में आज आपको बताने जा रहा हूँ जैसे जन्मकुंडली में चंद्रमा से बारा भाव में सूर्य के प्रभाव के बारे में की चंद्रमा से सूर्य क्या फल देता है चंद्रमा से प्रथम भाव में क्या फल चंद्रमा और सूर्य एक साथ बैठे क्या फल देते हैं चंद्रमा से दूतिया भाव में सूर्या हो चंद्रमा से तिरतिया भाव में सूर्या हो चंद्रमा से पंचम भाव में हो सस्थम में हो सप्तम में हो अस्थम में हो नवम में हो दसम में हो एकादस में हो द्वादस में हो चंद्रमा मैंने पहले बताया है मां चंद्रमा है मन चंद्रमा जलत्वा का ग्रह है और चंद्रमा जिस भाव में बैठा होगा एक नौट कर लिए इस बात को जो 30 जानकारियों का अनुकरन करते हैं उनकों आप अपने जीवन में उतारते हैं तो आप ध्यान दीजेगा जहां जनम कुंडली में आपके चंद्रमा ग्रह बैठे हों जिस भाव में चंद्रमा बैठे हों वहां पर जो अंक लिखा हुआ है तो वह आपकी रासी है जिस अंक में चंद्रमा बैठे वे हैं वह आपकी रासी रासी का पता करने के लिए जहां चंद्रमा बैठे वे तो मेंस रासी हो गई दो अंक में बैठे हुए हैं तो ब्रिक रासी होगी, तीन अंक में चंद्रमा है तो मिथुन रासी है, चार अंक में करक रासी, पाच अंक में अगर चंद्रमा बैठे हुए हैं तो सिंग रासी, छे अंक में अगर आपके जनम पत्रिका में, जनम कुंडली में बैठे हुए है तो आपकी कन्या रासी होगी, आप देखना, अपनी जन्यम कुंडली को, सब साथ अंक में अगर आपकी चंद्रमा बैठे विए हों, तो आपकी तूला रासी बन जाती है, आट अंक में बैठे विए हों, तो भृष्चिक रासी, नव अंक में हों, तो धनु रासी, दस अंक म छंड्रमाहिन अगर मुटें हैं तो आपकी कुम रासी बन देखना सीक रहे हैं या सीख रहे हैं तो यह सूर्य चंद्रमा से आप जान सकते हैं आप अपनी रासी आपको अपनी चन्द्रमा से पंचंभाव तकी चंद्रमा से सूर्य पंचंभाव में क्या प्ल देता है अब मैं बदाने चंद्रमा से जिसका सूर्य एक बार दुबारा नोट कर लीजिए चंद्रमा से सस्टंभाव में सूर्य ग्रह बैठे हों तो ऐसा जातक ऐसा व्यक्ति प्राक्रमी सूर्वीर योधा पुलीस खेना में नौकरी करने वाला घंड के पीछे भागने वाला कर दूंग्यूस न्यक्ति वहता है कि और घंगीव सुद्रूं पर दमाण करें अब यह बाद उसके इस सथ्रूं उसके द्वार पर उसके उसके ड्रय कारण दुबार दुबार कि उससे इतना विसके सतलंद्रमा से सूर्य ग्रह सब्सक्राइब बैठाओ उसके सुत्रुष के सामने न तमस्तक हो जाते हैं कि अगर चंद्रमा से सब्सक्राइब बैठे हूं वहां से गिलना एक दो तीन चार पांच छे साथ आप जन्मपतिका में कहीं दी चंद्रमा बैठे हूं कि वहां से फिलनान एक दो तीन चार पांच चे साथ यहां बैठे हूं दो और से आगे साथ कि वह अस्थान वह हम हूं कि और आपने उससे आधे किनना है जहां पर आपकी चंद्रमा बैठा हो चंद्रमा से साथ हाउस आगे अगर जिसका सूर्य बैठा हुआ हो ऐसा व्यक्ति अपनी उसकी जो इस्त्री होती है बड़ी ही गुणवान होती है सुसील होती है उसका नेचर जो होता है बहुत ही अच्छा होता है परिवार के लिए बर जो वर बध्यक्ति होता है जैसे जिसकी कुणड़ी है इस्त्री और पुरुसकी हो सब्त्रम से भोजा लगा ऑक व्यापार से और अपनी पथनी से भौय अप्रेम करने वाला हूता है धन केन प्रकारण उसके पर आ जाए धन को लेने वाला होता है ऐसा जिसका चंदर्मा से साथ में हाउस में सूर्या बैठा हुआ हो उसकी धरमपत्नी गुनवान होती है उसका नेचर बहुत अच्छा होता है परिवार के बीच बहुत अच्छी उसका लोग संबान करते हैं कि उसकी वाइब बहुत अच्छी है ऐसा लोग कहते हैं उसके बारे में या इस्तरी हो तो उसका पती बहुत जादा गुर्णमान होता है आप समझ लिएगा क्योंकि इस चंद्रमा से सब्तम्भाव जो होता है कुंडिली का भी मानलो आप सब्तम्भाव जोता है दामपत के जिसका चंद्रमा से आठ हाउस आगे हैं जो चंद्रमा से अस्तम्भाव में एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ घर आगे आपका कई में बैठावा चंद्रमा उसके आठ घर आगे सूर्य ग्रहा बैठे हो तो ऐसा व्यक्ति रोग होता है कि उसको पेट का रोग और वह व्यक्ति हमेशा कलेश करने वाला जगडा करने वाला जगडालों व्यक्ति होता है कि परिवार के अंदर कुटुम के अंदर और भार के व्यक्तियों के लिए बहुत प्रेम कि से रहने वाला ऐसा व्यक्ति होता है जिसकी चंद्रमा से आठ घर आगे सूर्य ग्रह बैठे हूं अब मैं आगे बताने जा रहा हूं चंद्रमा से जिसके नौ घर आगे सूर्य बैठे हूं जैसे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ और नौ नौ घर आगे कहीं भी जैसे आपकी कुडली में मैं बार-बार कि ये बात दोर आ रहा हूं कि आप इसको न देखें इस चार्ड को न देखें मैंने एक आपको समझाने के लिए बनाया है यह चार्ड आप जान सके अगर मैं ऐसे ही बोलता आपको समझ नहीं आता लेकिन एक अ सहारे के लिए यह बना रखाए आपके आपके सहारे के लिए आप यह समझ पाएं जो जोतिस सीख रहे हैं अन्य था बहुत संसार में तो बहुत बड़े विद्वान हैं ज्यानी हम से भी स्रेश्ट व्यक्ति हैं मैं उन व्यक्तियों के लिए अग्यान है उन व्यक्तियों क भाव आगे नो घर आगे अगर सूर्या बैटे हूं तो ऐसा अब्यक्ति क्या धर्मात्मा होता है गुणवान होता है प्रोफकारी होता है उसके द्वार पे कोई व्यक्ति आता है उसके खाली नहीं जाने देता उसका बहुत सम्मान करता है उसका खयाल लगता है उसके दुख आपको उसका अन्वहव प्राप्त होगा आफ़ा है। और साथ में पुस्त पूंगा ग्यान दोनों चीजों को जोड़ करके आप बहुश्या और दूसरा आप भगवती का उपासना करें देवताओं की उपासना करें उससे आपको फलादेश आपका बहुत अच्छा हो जाएगा जिसको आप बोलना चाहेंगे वह वहां पे अज़िस विदेबता कोई आप उपासना करते हैं उत्रणिया पाथ कर संद्य आपकुजा करते ञें हैं तो वह वयपति वह आपको ब्हुतिस लिए कर खर्कुति थराओं कि तो मैं बठारा था कि चंद्रमा से नगओंभाव में सुर्या हो तो वह तर्मात्मा गुनवान परोक्त काई होता है लेकिन उसके अंदर एक detections गर के अंदर हमेचा कलेश हमेशा बना रहता है जगड़ा जयंकि उसके उसके अधर्मात्मा है पुर्णियात्मा है मेचे पीछे लोग परेद रहते हैं। तो जू फौक आनकि हैं कि वह ब्याटि एक बहुत अच्छा है तो उसका सम्मान करते ही कि उसके घर के अंदर हमेशा कलेस्ट बना रहता है जिसके जिसके मा से नजुम में चंद्रमा से नवंभाव में सुर्य ग्रह बेठे आब नाब दुरा गया आप गिन एक बार ना आए दो बार आये तीन बार आए बार बार कहता रहंगा आपको समझ आ रहेगा कि चंदरमा से एक दो तीम चार पांच छे साथ आठ नो तस चंदरमा से दस घर हागे दस हाउस आगे कि सूर्यग्रह बैठे हो तो ऐसा व्यक्ति क्या होता है डhranवान ऐस्वर्यवान कहीं व्यक्तियों को को नोक्री देने वाला जिसके घर के आगे धनिक धनाड्य लोगों का ताता लागा रहता है इसका मतलब यह है कि कोई विक्ति होता है कोई मांगता है उसको मिलता है लेकिन को आगे अगे के आगे समझो दनाड्य लोगों का रोक तांता लगा रहता है क्योंकि उसका उसका प्रभावी ऐसा होता है चंद्रमा से दसम घर आगे सूर्य ग्रह बैठा हो तो गुणवान धन्वान उसकी कीर्थी राजा के समान वह उसकी कीर्थी चारों दिसाओं में फैली होती है अब आगे में मतार het चंद्रमा से एकादस घर आंब एक दो तीन चार पॉक्यार हाँश आगे आपने गिनना है और देखना है कि आपका चंद्रमा कहीं एकाद चंद्रमा चंद्रमा से एकादस भाव में सूर्य ग्रहो बैठा हुआ तो नहीं है क्योंकि ऐसा बड़ा ही चमतकारी बेखती होता है किसी एस्वरे की कमी विप्ति के बास नहीं होती है उसका मुखाकरति लालिमा चमकती है उसके मुखाकरति जहां जिसके बीच आता है वोग उसकी प्रसंसा करते हैं कितना बड़ा आजमिय है तो पिसका रहना सेहना खाना पीना भौधी ज्यादा कि अच्छल कि ऐसकी प्रसंसा करते हैं अशकै उसकी चै साव में फैली होती है ऐसे विख्ति कि आगीत्ती करना अपने। आपके तो नहीं है चंदरमाभत लाज आутतrio मैं सूर्यगां के इंति करना आपने क्योंकि उसके अंदर व्यक्तियों को अपनी अंदर के ग्यान के बारे में कई को पता नहीं होता मेरे अंदर क्या खूबी है कि मैं उस खूबी को जगाना चाहता हूं जोतिस को डराने का भी साइब रास्ता दिखाने का भी साइब बादाओं को हटाने का भी साय जो आने वाली समस्या है उसका निवारण करने का भी साय आप उन ग्रहों का उपाई करके उनका अच्छा फल ले सकते हैं आप अगर उनके ग्रहों का जब कराएं यह किसी प्रकार से उनका निवारण करें तो बड़ी से बड़ी चीजें भी आपके दूर हो जाएगी तो चंद्रमा से एक आदस भाव में जिसका सूर्य ग्रहों बैठा रहता है वह ऐसा व्यक्ति समाद में बढ़ा ही ख्याती प्राप्त व्यक्ति होता है धनाध्य होता है विस्वाज दुसकी के चारएर छाँ ने पढ़े यह जाता कम जढ़ां उत्ना कम हें लेकिन एक बात होती है उसकी संतान हिसे संतां के सुक्व में फोड़ा कमी रहती है संतान हो जाना गर्व का नस्थ हो जाना थोड़ा लेड़ से हो जाना क्योंकि ऐसे ब्यक्ति के घर में संतान भी पुर्ण्यात्मा आईगी तो उसके लिए समय लेगेगा ठीक है समझनी कियेगा तो इसको ऐसा भी सही है गहन भी सहय इसके बारे में जितने चर्चा करोँ जितना आब इसके बारे में बात करो तो आनंद मिलता है जित बताना चाहो बहुत कि गहम भी सहय है चंद्रमासि जिसका ग्वादस भाव में सूर्य बैठा हुआ तक ही लीजिएगा एक दो तीन चार पांच छे साथ आज नौध दस ग्यार और बारा हाउस में सूर्य ग्रह बैठा हो ऐसा अभ्यक्ति नेत्र नेत्र विकार रहते हैं अगर पूरुस है कंदो तो बाया नेत्र और इस था है तो दाया नेत्र विकार रहता देख लिजेगा नौट कर लेजेगा इस बात को उनकी आपों में जुरुर अगर ऑर नेत्र में तरे बाहर आपने सम्मान के चक्र लेकिन घर के अंदर हमेजा कले रहता है दूपे रहता है जो गए हमेशा एसा हो जाए जगड़ा बना रहे हैं प्रस्ति में हमेशा क्या घू रहने की सोचता है उसकी जो परिवारिक यार क्यों आया यह बंदा कि जहां था वहीं रहता कुछ दिन और उसके कारण परिवार में कलेज बना रहता है लेकिन और उनके लिए बहुत अच्छा कि ऐसा जिसके चंद्रमा से 12 भाव में सुर्य हुआ है कि मैंने आद आगे आपको पुरे ग्रहों का फल आपको बताने वाला और बीच बीचरने आपको पासए पाठे एक डिर जस्ते नहें हैं तो कभी लांत रहें उनको रहोंगा बीच कि आपको यदि मेरा ढावा ग्यान मेरे बोलने का तरीका मेरे पताने का तरीका मेरे समझाने का तरीका आपको अच्छा लगता अचार्या बन सकता है और एक वेक्ति का रोजगार व्याहसाय उन्नत ही हो सकती है क्योंकि जो ग्यान मैं देता हूं वह ग्यान अगर कोई ग्रहण कल ले तो उसके जीवन में खुशाली आ जाएगी मैं भगवान अब शाणिश्वर्मारा बद्रिनारा है और भगवान के दाना से ही आस प्राथा करता हूं कि मेरे जो प्रियदर्शक हैं उनकी सभी मनोकामना भगवान पूर्ण करें तब तक के लिए मुझे अनमत दीजिए नास्का